Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान ऑल प्रोजेक्ट पैटर्न लेके आई हूँ। बन के देखिए बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है। ये देखिए ये फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड। दोनों साइड से देखिए हमारा पैटर्न बहुत ही सुंदर आता है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और video को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, तो देखिए ये पैटर्न की फर्स्ट रो है फ्रंट साइड से। एक्स्ट्रा फंदा उतार लेंगे, ये एक्स्ट्रा फंदा उतार दिया। फिर धागा अपनी साइड करेंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये दो फंदे हमने उल्टे बुन दिए। अब देखिए धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमारा छः फंदों पे पैटर्न आएगा। अब नेक्स्ट छः फंदों पे पैटर्न आएगा तो देखिए जो पहला फंदा है इसको हमने बाद में बुनना है, पहले हमने ये पीछे वाला फंदा बुन लेना है। तो देखिए बैक साइड की तरफ से ये देखिए इस फंदे को बुन लेंगे ये ऐसे। फिर देखिए दोनों फंदों को हमने स्लिप कर लेना है और देखिए जो ये पहला फंदा है इसको उठा लेंगे ऐसे और देखिए इसको बिना बुने ही हमने राइट नीडल में डाल देना है। फिर देखिए नेक्स्ट चार फंदे सीधे बुनेंगे, ये देखिए। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और छह फंदों पे देखिए यहाँ पे पैटर्न बनेगा। तो देखिए छह फंदों में से देखिए जो पहला फंदा है इसको हमने पीछे ले जाना है और पीछे वाला फंदा आगे लाके बुन लेना है। तो देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और पीछे वाला फंदा पहले बुन लेंगे। तो देखिए ये बुन दिया और फिर हमने ये दोनों फंदे ऐसे स्लिप कर लेने। फिर देखिए ये फंदा उठा लेंगे, ये देखिए लेफ्ट नीडल की सहायता से उठाया और इसको बिना बुने ही राइट नीडल में डाल देंगे। फिर देखिए नेक्स्ट चार फंदे सीधे बुन लेंगे।
ये चार फंदे सीधे बुन दिए। फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागा पीछे छह फंदों पे पैटर्न बनेगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से पीछे वाला फंदा पहले बुन लेंगे। अब दोनों फंदों को स्लिप करेंगे और पहले वाला फंदा हम ऐसे लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और इसको बिना बुने ही राइट नीडल में डाल देंगे, यानी कि स्लिप कर देंगे। फिर देखिए चार फंदे सीधे बुनेंगे। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए फ्रंट साइड से जो दो फंदे उल्टे आए हैं बैक साइड से सीधे आएंगे और फ्रंट साइड से जो छह फंदे सीधे आए हैं बैक साइड से उल्टे आएंगे। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, छह फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन, चार और देखिए पाँच और ये छः। तो ये छः फंदे हमने उल्टे बुन दिए। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे बुनेंगे। बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से हमारे पूरे पैटर्न में यही प्रोसेस रिपीट होगा। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए एक्स्ट्रा फंदा उतार लेंगे। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए एक फंदा सीधा बुनने के बाद देखिए यहाँ पे ये जो पहला फंदा है इसको पीछे ले जाएंगे और पीछे वाले फंदे को आगे लाएंगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ से हमने पीछे वाला फंदा पहले बुन के उतार लेना है। ये देखिए, फिर देखिए दोनों फंदों को स्लिप करेंगे और देखिए ये आगे वाला फंदा उठा लेना है लेफ्ट नीडल की सहायता से और फिर इसको राइट नीडल में डाल देंगे। ये देखिए, फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदे सीधे बुन लेंगे।
फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। फिर देखिए हमारा छः फंदों पे पैटर्न बनेगा। तो देखिए पहला फंदा सीधा बुन के उतारेंगे। अब देखिए जो ये नेक्स्ट फंदा है इसको पीछे ले जाना है और पीछे वाला फंदा आगे लाना है। तो देखिए बैक साइड की तरफ से हमने पीछे वाला फंदा बुन लेना है। फिर देखिए दोनों फंदों को स्लिप करेंगे और आगे वाले फंदे को लेफ्ट नीडल की सहायता से उठाएंगे और इसको राइट नीडल में डाल देंगे। फिर देखिए ये तीन फंदे सीधे बुन के उतारेंगे। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से हमने थर्ड रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में देखिए एक्स्ट्रा फंदा उतार लेंगे। एक्स्ट्रा फंदा उतारा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट छः फंदों पे पैटर्न बनेगा तो दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब देखिए दो फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए ये जो नेक्स्ट फंदा है ये पीछे जाएगा और पीछे वाला फंदा आगे आएगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से ये ऐसे पीछे वाला फंदा बुन लेंगे। फिर दोनों फंदों को स्लिप करेंगे और आगे वाला फंदा हमने ऐसे लेफ्ट नीडल में उठाना है और फिर इसको राइट नीडल में डाल देना है। फिर देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए छः फंदों पे पैटर्न बनेगा। तो दो फंदे सीधे, फिर देखिए नेक्स्ट फंदे पे पैटर्न आएगा तो ये आगे वाला फंदा पीछे जाएगा और पीछे वाला फंदा आगे आएगा। तो बैक साइड की तरफ से पीछे वाला फंदा बुन लेंगे। फिर देखिए दोनों फंदों को स्लिप करेंगे, आगे वाला फंदा हमने लेफ्ट नीडल से उठाया और फिर इसको राइट नीडल में बिना बुने ही डाल देंगे। फिर दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, अब सिक्स रो में देखिए जो फंदे सीधे हैं सीधे बुनेंगे, जो उल्टे हैं उल्टे बुनेंगे। अब बैक साइड से सिक्स रो को सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए एक्स्ट्रा फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे तीन फंदे। अब देखिए नेक्स्ट छः फंदों पे पैटर्न आएगा तो देखिए तीन फंदे सीधे बुनेंगे, ये तीन फंदे सीधे बुनदे। अब देखिए तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए आगे वाला ये फंदा पीछे जाएगा और पीछे वाला फंदा आगे आएगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से ये फंदा हमने पीछे वाला बुन लेना है, फिर हमने ये दोनों फंदे स्लिप कर लेने। फिर देखिए आगे वाला फंदा ऐसे उठाएंगे लेफ्ट नीडल से और बिना बुने ही राइट नीडल में डाल देंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, फिर छः फंदों पे पैटर्न आएगा। तो देखिए एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बुने। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए आगे का फंदा पीछे और पीछे का फंदा आगे आएगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से पीछे वाला फंदा पहले बुन लेंगे, फिर दोनों फंदे स्लिप किए, फिर देखिए आगे वाला फंदा ऐसे लेफ्ट नीडल से उठाएंगे और इसको राइट नीडल में बिना बुने ही डाल देंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से हमने सेवन्थ रो कंप्लीट करनी है। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो को भी हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे और जो उल्टे फंदे हैं उनको उल्टा बुनेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में देखिए एक्स्ट्रा फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए चार फंदे सीधे बुन लेंगे। ये छः फंदों पे हमारा पैटर्न आ रहा है, छः फंदों में से हमने ये चार फंदे सीधे बुन लेने, चार फंदे सीधे बुने। अब देखिए ये लास्ट में जो हमारे दो फंदे रह जाते हैं तो देखिए पीछे वाला फंदा आगे और आगे वाला फंदा पीछे करेंगे। तो बैक साइड की तरफ से पीछे का फंदा बुन लेंगे और आगे का फंदा स्लिप करके ऐसे लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और फिर इस फंदे को राइट नीडल में डाल देंगे। तो देखिए ये छः फंदों पे हमारा पैटर्न आ गया। फिर धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, फिर देखिए छः फंदों पे पैटर्न आएगा तो चार फंदे सीधे, एक, ये दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बुन दिए। अब देखिए ये जो लास्ट के दो फंदे हैं तो आगे का फंदा पीछे जाएगा और पीछे का फंदा आगे आएगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से पीछे का फंदा बुन लेंगे, फिर दोनों फंदे स्लिप करेंगे और ये देखिए आगे वाला फंदा हमने लेफ्ट नीडल से उठाना है और इसको राइट नीडल में बिना बुने ही डाल देना है। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए बैक साइड से टेंथ रो, अब टेंथ रो में देखिए जो फंदे सीधे हैं सीधे बुनेंगे, जो उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे। देखिए पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ये छः फंदे उल्टे बुन दिए। फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे बुन लेंगे। तो देखिए सेम प्रोसेस रिपीट करते हुए हमने बैक साइड से अपनी टेंथ रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए बैक साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। पूरे पैटर्न में बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट होगा, दो फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, छः फंदे उल्टे। ये देखिए ये बैक साइड से हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से दिखेगा। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो, अब इलेवेंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। ये देखिए हमारा पैटर्न यहाँ पे बनके कंप्लीट तैयार हो चुका है। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.